हेलो स्टूडेंट, गुड मॉर्निंग। आज हम लोग पढ़ने वाले हैं capacitor और condenser, यानी आज की टॉपिक है capacitor और condenser. तो आज हम लोग इंट्रोडक्शन देखेंगे, यानी आज हम लोग ये जानेंगे कि व्हाट इज capacitor, capacitor क्या है। अगर हम आपसे पूछे कि क्या आपने कभी capacitor यानी condenser देखा है, तो जी अगर हम कहें तो शायद ऑलमोस्ट स्टूडेंट, मतलब आप सभी condenser जरूर देखें। हम लोग का जब पंखा, जब सीलिंग फैन स्लो चलता था, जब धीमे गति से चलता था, तो हम लोग पापा से क्या बोलते थे, पापा पंखा खराब हो गया बदल दो ना। तो पापा बोलते थे कि बेटा पंखा नहीं बदलेगा, इसकी condenser खराब हो गई है, condenser बदल दो। और जब हम लोग एक छोटा सा सिलेंड्रिकल पार्ट उसमें होता था, एक सिलेंड्रिकल पार्ट होता था, और जब उसको हम लोग बदल देते थे तो वो फिर फास्ट मूव करता था, फिर उसकी मूवमेंट फास्ट हो जाती थी, तेज हो जाती थी। तो वही तो था condenser. क्या आपने देखा condenser? देखो हम दिखाते हैं आपको condenser. यही तो है condenser. इसको condenser या capacitor बोलते हैं हम लोग, इसको condenser या capacitor बोलते हैं। ये दो वायर होते हैं, एक पॉजिटिव प्लेट और एक निगेटिव, एक पॉजिटिव पोल और एक निगेटिव पोल। आपको याद है ये मार्केट में 20 से 25 रुपए में मिल जाते हैं। यही capacitor है, फैन में यही तो जुड़ता है जब उसकी मूवमेंट स्लो हो जाती है, जब उसकी स्पीड स्लो हो जाती है। अगर आप इसको मार्केट से खरीद के लाते हो और जो स्विच बोर्ड होता है वहां पे इसको इन करके प्लग करके और बाहर निकाल के और जब ऐसे करोगे यहाँ पे तो एक इलेक्ट्रिक शॉर्ट होगा, यानी यहाँ पे चिंगारी निकलेगी आग की, एक इलेक्ट्रिक शॉर्ट होगा यहाँ पे। विश्वास नहीं है आप मार्केट से खरीद के लाना और इसको प्लग करना, फिर इसको बाहर निकालना, और उसी समय ज्यादा देर तक मत रखिएगा ना तो चार्ज लीक हो जाएगा एयर में। तो फिर क्या होगा, यहाँ पे जब इसे टच करोगे तो इलेक्ट्रिक शॉर्ट होगा, चट से आवाज करेगा और यहां से चिंगारी फेंकेगी। तो इलेक्ट्रिक शॉर्ट क्यों होता है? तो जब हम लोग इसको प्लग करते हैं तो वहां से ये चार्ज अपने अंदर स्टोर कर लेता है, और वही जब शॉर्ट करते हैं तो प्लस माइनस जब एक साथ कनेक्ट होता है तो वहां पे शॉर्ट लगता है, डिस्चार्ज प्रोसेस होता है। तो वही यही तो है capacitor. समझ गए capacitor क्या? बट आप एग्जाम में कैसे लिखोगे? तो सबसे पहले बोलेंगे कि capacitor एक इलेक्ट्रिक डिवाइस है जो अपने अंदर जब ऐसे प्लग किए तो चार्ज लेके आ गया, जो अपने अंदर चार्ज यानी इलेक्ट्रिक चार्ज या इलेक्ट्रिक एनर्जी को स्टोर करने में एबल होता है, सक्षम होता है। तो capacitor क्या है? Capacitor एक ऐसा इलेक्ट्रिक डिवाइस है जो अपने अंदर इलेक्ट्रिक चार्ज या इलेक्ट्रिक एनर्जी को स्टोर करके रखता है।
Means capacitor is an electric device, capacitor is an electric instrument और device which is able to store, which is able to store, ये स्टोर करने में सक्षम है, which is able to store क्या चीज को भाई, इलेक्ट्रिक चार्ज और इलेक्ट्रिक एनर्जी। तो इसका डेफिनेशन हम ले लेते हैं, कोई प्रॉब्लम? यहां से इसका डेफिनेशन लेते हैं। Capacitor, capacitor is an electric device या electrical device, electrical device which is, which is able to store, able to store electric charge, electric charge और इलेक्ट्रिक एनर्जी। मतलब ये अपने अंदर इलेक्ट्रिक चार्ज या इलेक्ट्रिक एनर्जी को स्टोर कर सकता है। कौन? Capacitor. तो इतना तो हो गया, नॉर्मल डेफिनेशन है। क्या है? Capacitor is an electric device which is able to store electric charge और इलेक्ट्रिक एनर्जी। ये इलेक्ट्रिक चार्ज और इलेक्ट्रिक एनर्जी को स्टोर करने की क्षमता रखता है। कौन? Capacitor. Capacitor बनता कैसे है? आपने देखा इसमें कितने वायर थे? दो। तो दो वायर होते हैं। इसमें एक्चुअली होता क्या है कि दो मेटालिक प्लेट ले लेते हैं। कैसा प्लेट? एमपी। एमपी मीन्स मध्य प्रदेश नहीं, ये है मेटालिक प्लेट्स। दो मेटालिक प्लेट्स ले लेते हैं और दोनों को एक दूसरे के पैरेलल रखते हैं और बहुत कम दूरी पर रखते हैं। ये जो डी है ना, बहुत कम डिस्टेंस पे होता है, और बैटरी से ऐड कर देते हैं, बैटरी से कनेक्ट कर देते हैं। एक पॉजिटिव हो गया और एक निगेटिव हो गया। तो इसी अरेंजमेंट को हम लोग क्या कहते हैं? Capacitor. तो Capacitor कैसे बनाते हैं हम लोग? इसमें दो मेटालिक प्लेट लिया जाता है, दोनों को एक दूसरे के पैरेलल अरेंज करते हैं और बहुत ही कम दूरी पर अरेंज करते हैं। जैसे हम कहें, अगर ये आप देख रहे हो, ये आप देख रहे हो, ये हम मान लेते हैं कि दो मेटालिक प्लेट है और दोनों को क्या करते हैं, एक दूसरे के पैरेलल कर देते हैं, ऐसे ऐसे ऐसे। लेकिन ऐसे बढ़ा रहे तो ज्यादा दूरी पर हो रहा है। दूरी क्या होना चाहिए? इनके बीच का डिस्टेंस बहुत कम होना चाहिए। अब इसको क्या करते हैं, इतना आप अरेंज करके बहुत कम डिस्टेंस ले लिए। अब अरेंज करके एक को पॉजिटिव प्लेट से और एक को निगेटिव पोल से, एक को पॉजिटिव पोल एक को निगेटिव पोल से अगर कनेक्ट कर दे तो फिर इसी अरेंजमेंट को हम लोग बोलते हैं Capacitor. क्या बोलते हैं? Capacitor. तो Capacitor कैसे बनता है? Capacitor, Capacitor के जगह condenser लिखा जा सकता है। Capacitor is made by, made by arrangement Arrangement of two metallic plates, two metallic plates, arrangement of two metallic plates which is, which is placed parallel to each other, parallel to each other at very a small gap. या यहाँ पे गैप के जगह हम क्या लिख सकते हैं, डिस्टेंस भी लिख सकते हैं। तो क्लियर है यहां से। अब अगर हम बोले capacitor क्या, what is capacitor, what do mean about capacitor, तो capacitor is an electric device. Capacitor एक इलेक्ट्रिक डिवाइस है विच इज एबल, जो सक्षम है टू स्टोर इलेक्ट्रिक चार्ज, जो इलेक्ट्रिक चार्ज और इलेक्ट्रिक एनर्जी को स्टोर करने में सक्षम है। Capacitor is made by arrangement of two metallic plates. Capacitor को कितने प्लेट से बनाते हैं, दो प्लेट से बनाते हैं, विच इज प्लेस्ड, जो रखा गया है पैरेलल टू ईच अदर, एक दूसरे के पैरेलल होगा एट वेरी स्मॉल गैप, और उनके बीच की जो डिस्टेंस है वह बहुत ही कम होती है। तो कोई प्रॉब्लम है यहां तक? उम्मीद करते हैं यहां तक समझ गए होंगे आप। अब ये है कि ये दो नंबर के अगर पूछता है एग्जाम में capacitor क्या है, तो उसका इंट्रोडक्शन तो हो गया। अब हम ये जानेंगे कि capacitor कितने प्रकार का होता है, ठीक है, how many types of capacitor. तो capacitor हैविंग थ्री टाइप्स। Capacitor कितने प्रकार का होता है, थ्री टाइप्स का होता है। Capacitor हैविंग, capacitor भाई कितने टाइप का होता है, तीन टाइप का होता है। Capacitor having three types. Capacitor कितने टाइप्स के होते हैं, तीन टाइप्स के होते हैं। कौन कौन, जिनके नाम है नेमली, एक था पैरेलल प्लेट capacitor, क्या है, parallel plate capacitor, parallel plate capacitor, ठीक है। दूसरा जो है वह है एस्फेरिकल capacitor, एस्फेरिकल capacitor. और जो तीसरा हम लोग पढ़ेंगे वह है सिलेंड्रिकल capacitor, capacitor.
अभी हम लोग इंट्रोडक्शन ऑफ capacitor पढ़ रहे हैं, तो how many types of capacitor? Capacitor having three types. Capacitor कितने प्रकार के होंगे? तो capacitor तीन प्रकार के होंगे। How many types of capacitor? Capacitor having three types. Number one parallel plate capacitor, number second aspherical capacitor and number three cylindrical capacitor. Capacitor कितने प्रकार के होंगे? तीन टाइप्स होंगे, parallel plate capacitor, aspherical capacitor और सिलेंड्रिकल capacitor. Capacitor कितने प्रकार के होंगे? तीन टाइप के होंगे, parallel plate capacitor, aspherical capacitor और सिलेंड्रिकल capacitor. ये तीन टाइप के capacitor होते हैं। ठीक है, अब है कि यहां से capacitor खत्म नहीं हुआ, अभी तो शुरू हो रहा है। फिर हम अगले टॉपिक में क्या करेंगे, एक बार पैरेलल प्लेट capacitor पढ़ेंगे, फिर एस्फेरिकल पढ़ेंगे और फिर सिलेंड्रिकल पढ़ेंगे, फिर कॉम्बिनेशन ऑफ capacitor पढ़ेंगे, फिर एनर्जी स्टोरिंग capacitor पढ़ेंगे। तो अभी बहुत कुछ पढ़ना है। इसमें मुख्य रूप से जो आपको पढ़ना है वो पढ़ना है पैरेलल प्लेट capacitor. तो इसको हम लोग कहते हैं मेन capacitor और सबसे ज्यादा यूज यही capacitor होता है। तो यहां पे हम एक नोट कर लेंगे। अगर जनरली हम आपको कहें तो सिलेंड्रिकल capacitor जो है ये बोर्ड में नहीं पूछा जाता है। हाँ, competitive exam like as JEE Mains, JEE Advance, NEET या अदर स्टेट इंजीनियरिंग के एग्जाम में आपको ये सिलेंड्रिकल पे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, बट बोर्ड में इंपॉर्टेंट नहीं है। बोर्ड में जनरली पैरेलल प्लेट capacitor या एस्फेरिकल capacitor पूछा जाता है। तो एक नोट कर लोगे कि पैरेलल प्लेट capacitor पीपीसी, इसको हम लोग बोलते हैं मेन capacitor, और एस्फेरिकल और सिलेंड्रिकल को हम लोग बोलते हैं ऑप्शनल capacitor. तो ये नोट कर दे रहे हैं हम, parallel plate capacitor, parallel plate capacitor is called main capacitor, is called main capacitor. इसको हम लोग क्या कहते हैं? मेन capacitor कहते हैं। And, and spherical capacitor, spherical capacitor and cylindrical capacitor, capacitor are called optional Optional capacitor. ठीक है, तो आज थ्योरी को बहुत ज्यादा हम आगे नहीं ले जाएँगे। ये जो टोटली आज इंट्रोडक्शन सिर्फ रहेगा capacitor का, फिर आगे हम आपको बताएँगे। तो एक बार फिर से रिपीट कर लेते हैं, what do mean about capacitor. तो capacitor is an electric device which is able to store electric charge और इलेक्ट्रिक एनर्जी। मतलब capacitor या condenser एक इलेक्ट्रिक डिवाइस है जो अपने अंदर इलेक्ट्रिक चार्ज और इलेक्ट्रिक एनर्जी को स्टोर करने में सक्षम होता है, यानी एनर्जी को स्टोर कर सकता है। कैसे एनर्जी को? इलेक्ट्रिक एनर्जी को। Capacitor is made by arrangement of two metallic plates. Capacitor को दो मेटालिक प्लेट्स को अरेंज करके बनाया जाता है। कैसे अरेंजमेंट होगा? विच इज प्लेस्ड पैरेलल, जो एक दूसरे के पैरेलल होगा, टू ईच अदर, एक दूसरे के पैरेलल होगा, एट वेरी स्मॉल गैप, बहुत कम दूरी पर। कोई प्रॉब्लम? फिर है capacitor having three types. Capacitor कितने प्रकार के होते हैं? तो capacitor भाई तीन प्रकार के होते हैं। Capacitor कितने प्रकार के होते हैं? थ्री टाइप्स होते हैं। नंबर वन पीपीसी यानी parallel plate capacitor, spherical capacitor and cylindrical capacitor. In twelfth class we generally discuss about the parallel plate capacitor. Twelfth class में हम लोग पैरेलल प्लेट capacitor को अच्छे से डील करेंगे एंड इसी capacitor का यूज सबसे ज्यादा होता है। So this capacitor is called main capacitor. Main मुख्य है, ये मेन है। जैसे कहीं पे कोई लफड़ा हो जाता है तो बोलते हैं इसका मुख्य कारण क्या है, इसका मेन कारण क्या है। तो capacitor में मेन कौन है? Parallel plate capacitor. और जो एस्फेरिकल और सिलेंड्रिकल है इसको हम लोग ऑप्शनल बोलते हैं। अगर ये नहीं होगा तो ये, तो ये ऑप्शनल capacitor है। इसी बात को यहाँ पर लैंग्वेज दे दिया गया है कि parallel plate capacitor is called main capacitor and spherical capacitor and cylindrical capacitor are called optional capacitor. उम्मीद करते हैं आप सभी समझ गए होंगे।